तो फाइनली फ्रेंड्स हम लोग unboxing करने वाले हैं आज daikin ac का, जो कि स्प्लिट ac है, 1.5 ton है। काफ़ी दिनों से मैं सोच रहा था कब unboxing video लेकर के आऊँ जो कि daikin ac का। फाइनली आज 2022 में unboxing video ये आ चुका है। काफ़ी धमाकेदार मॉडल ये और इसका परफॉर्मेंस भी काफ़ी मज़ेदार है। तो चलिए समय बिना गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, ये जो daikin ac है इसमें माइनस पॉइंट भी है, जो कि वीडियो के लास्ट में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखें क्योंकि माइनस पॉइंट भी जाना इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए समय बिना गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। और अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ से प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं इसी तरह का रोज़ इंटरेस्टिंग वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करते रहता हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो ये फ्रेंड daikin का inverter ac जो कि आपको बॉक्स में मेंशन किया हुआ देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर लोगो भी है daikin का और नीचे में लिखा हुआ daikin air conditioner. चलिए unboxing करते हैं अभी इसका जल्दी जल्दी, ताकि आप लोगों को इसका लुकिंग भी पता चल पाएगा कि कहाँ किस टाइप से ये आप लोगों को देखने को मिल सकता है। ठीक है, मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को ये 2020 का मॉडल नहीं है, ये 2021 का है फ्रेंड्स। लेकिन हाँ, ये बहुत धमाकेदार मॉडल है। अगर इस ac को आप लगाओगे तो कमाल का कूलिंग आपको देखने को मिलेगा। मतलब 15 से 20 मिनट में आपका 150 स्क्वायर फीट का जो रूम रहेगा वो पूरा का पूरा कूलिंग से कवर कर जाएगा। कोई तरह का आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। बहुत जल्दी इसमें फास्ट कूलिंग मिलता है। बाकी यहाँ पर देख सकते हैं हमें जो, अ, रिमोट मिलता है और यूज़र मैनुअल है इसमें, और आपका स्क्रू भी है और बहुत सारा चीज़ें जो कि इंस्टॉलेशन के द्वारा यूज़ होता है, जो कि नॉर्मली आपको इस बॉक्स में देखने को मिलेगा इंडोर यूनिट में। या मैनुअल में आप देख सकते हैं यहाँ पर रिमोट को किस तरह से यूज़ करना होता है वो भी यहाँ पर अच्छे तरीके से मेंशन किया हुआ, जो कि यूज़र मैनुअल में आपका दिया हुआ रहता है। ठीक है, आप यूज़र मैनुअल से काफ़ी सारा फ़ायदा उठा सकते हो अगर आप सही तरीके से इसको देख लोगे तो। बाकी मैं आप लोगों को आगे भी बताऊंगा। यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रू वगैरह भी हमें देख, देखने को मिल रहा है जो कि इंस्टॉलेशन के द्वारा यूज़ होता है। यहाँ इंडोर यूनिट में राइट साइड का कॉर्नर में आपको inverter देखने को मिलेगा और लुकिंग भी आप देख सकते हो काफ़ी सुंदर लग रहा है हमें। और लेफ्ट साइड के कॉर्नर में हमें daikin देखने को मिलता है। बाकी चलिए अंदर के भी कुछ चीज़ें मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ देख सकते हैं हमारे सामने है, यहाँ पर आपका कनेक्शन का पॉइंट है और फिल्टर को हम लोगों ने हटा दिया। और अंदर का कूलिंग कॉइल का आप देख सकते हो किस प्रकार से हमें देखने को मिल रहा है। कूलिंग कॉइल का जो थिन्स है वो थोड़ा गैपिंग में भी है और फिल्टर भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहा है हमें, जो कि गंदगी वगैरह को अच्छे तरीके से ये मतलब रोक पाएगा। यहाँ देख सकते हैं फिल्टर बहुत बढ़िया लग रहा है अभी। अभी तो पूरा क्लीन हमें दिख रहा है, लेकिन टाइम टू टाइम मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा आप लोगों को फिल्टर को क्लीन करते रहना होगा। ठीक है, बाकी यहाँ डिस्प्ले का एक पॉइंट है, यहाँ पर देख सकते हैं जिसे मैं पुश कर रहा हूँ वो ऑन ऑफ का बटन है। इमरजेंसी में रिमोट आपका काम नहीं कर रहा तो यहाँ से भी आप ऑन ऑफ ईजिली कर सकते हो। एंड गाइस फ्लैप को भी मैं दिखा रहा हूँ कि डबल फ्लैप आपको दिख रहा है यहाँ पे, जो कि आपको हवा का जो फ्लो रहता है वो काफ़ी बढ़िया तरीके से आपको देखने को मिलेगा, जो कि कंपनी ने अच्छे तरीके से डिज़ाइन किया है। यहाँ देख सकते हैं हमारा, अ, ये वायरिंग पॉइंट है, जो कि आप देख करके भी समझ सकते हो कि वायरिंग का कनेक्शन किस प्रकार से हम कर सकते हैं। अगर आप एक टेक्नीशियन हो तो इंडोर टू आउटडोर यूनिट में ईजिली आप कनेक्शन कर पाओगे।
लेफ्ट साइड के कॉर्नर में हमें ये देखने को मिलता है थ्री स्टार रेटिंग के साथ मिलेगा। आईसार रेटिंग थ्री पॉइंट नाइन्टी नाइन है, मतलब आईसार रेटिंग भी बहुत बढ़िया देखने को मिलेगा। स्टार रेटिंग थोड़ा कम है, थ्री स्टार रेटिंग के साथ आपको देखने को मिलेगा। लेकिन हाँ, कूलिंग परफॉर्मेंस मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा काफ़ी बढ़िया है। कंप्रेसर वेरिएबल स्पीड के साथ आपको देखने को मिलेगा इस मॉडल में, जो कि सही है, कोई तरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा। बाकी लेफ्ट पीछे के साइड में हम लोग आ चुके हैं इंडोर यूनिट का, कि हमें एक प्लेट देखने को मिलता है। ये प्लेट इंस्टॉलेशन के द्वारा ही यूज़ होता है, इसे में वो हैंग होता है। तो प्लेट का स्क्रू वगैरह खोल ले रहा हूँ मैं, ताकि आप लोगों को ईजिली दिखा पाऊँ कि ये प्लेट किस टाइप से हमें देखने को मिल जाता है। तो चलिए, स्क्रू हमारा तो ओपन हो चुका है फाइनली। तो अब प्लेट भी सकते हैं, प्लेट का भी वजन बढ़िया लग रहा है, मतलब थोड़ा सा भारी है। इसका मतलब ये है कि हाँ, प्लेट भी थोड़ा वजनदार है और बढ़िया प्लेट है। बाकी यहाँ पर हमें दो पाइप देखने को मिलता है और बैंडर भी यहाँ पर देख, आपको देखने को मिलेगा, जो स्प्रिंग टाइप का लग रहा है। मतलब इससे आप पाइप को इजीली बैंड करोगे तो वो फिंच वगैरह नहीं करेगा पाइप। तो कंपनी ने ये भी कमाल का काम किया है। बाकी यहाँ पर देख सकते हैं हमारा क्वार्टर का पाइप और एक हाफ का पाइप है, जो कि नट भी आपको साथ में देखने को मिलेगा। एंड गाइस यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारा ड्रेन पाइप है, जो कि बहुत बढ़िया क्वालिटी का ड्रेन पाइप देखने को मिलता है। और ये ड्रेन लाइनिंग है, ड्रेन लाइनिंग का ये कमाल का काम किया है कंपनी ने, बहुत ही बढ़िया। मतलब पानी जो आप में यहाँ से जाएगा बहुत ईजिली फ्लो होकर के जाएगा, कभी भी गंदगी वगैरह आने से पानी ड्रॉपिंग का प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये कंपनी ने मैं काफ़ी बढ़िया काम किया है। एंड गाइस यहाँ लॉकिंग का सिस्टम है ऊपर के साइड में, इसलिए हमारा एसी लॉक हो जाएगा। और ड्रेन लाइनिंग का काम तो मैं बताना चाहूँगा बहुत ही बढ़िया किया है कंपनी ने। तो चलिए आगे भी कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पर हमारा है एयर कंडीशनर यूनिट लिखा हुआ और मॉडल लिखा हुआ है E T K L fifty T V सोलह वी एफ, ये मॉडल है, सीरियल नंबर यहाँ पर दिया हुआ है। बाकी यहाँ पर नेट वेट वगैरह भी दिया हुआ था। एंड गाइज यहाँ पर आ चुके हैं हम लोग आउटडोर यूनिट की तरफ के। आउटडोर यूनिट पे हमें क्या देखने को मिलता है, दो पाइप मैं आप लोगों को बताना भूल गया था। यहाँ दो पाइप आपको देखने को मिलेगा जो दस फीट का मिलेगा आपको, एक क्वार्टर का एक हाफ का, और वायर भी आपको दस फीट का देखने को मिलेगा। सामने की तरफ आप daikin का यहाँ लोगो देख सकते हो और daikin लिखा हुआ आर थर्टी टू गैस देखने को मिलेगा और inverter भी यहाँ पर कंपनी ने मेंशन किया हुआ आउटडोर यूनिट में। बाकी और भी कुछ चीज़ें जो कि आप लोगों को जानना ज़रूरी है कि ये कंडेंसर देख सकते हैं आप, ये प्योर आपको कॉपर देखने को मिलेगा, आपको एल्युमिनियम देखने को नहीं मिलेगा, जो कि ये भी बहुत बढ़िया चीज़ होती है कोई भी कस्टमर के लिए कि हाँ हमें प्योर कॉपर कंडेंसर देखने को मिल रहा है। मतलब लीकेज तो जल्दी होगा ही नहीं, अगर लीकेज हो जाता है तो ईज़िली हमारा रिपेयर भी हो जाएगा। इस प्रकार से हमारा कंडेंसर काम करेगा अगर वो कॉपर का होता है तो। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है प्योर कॉपर, तो ये काफ़ी बढ़िया। थिन्स में भी गैपिंग गैपिंग थोड़ा सा है, मतलब ईज़िली हमारा जो एयर रहेगा वो ईज़िली मतलब बाईपास होकर के सामने की तरफ में ईज़िली वो पास कर जाएगा। तो ये बहुत बढ़िया चीज़ होती है कोई भी कंपनी के लिए।
एंड गाइस देख सकते हो काफ़ी अच्छा डिज़ाइन भी किया है, सभी एंगल से मैं आप लोगों को दिखा चुका हूँ। देख सकते हैं देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। daikin ऐसे भी मतलब ये जो एसी है नंबर वन एसी है, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा बहुत बढ़िया तरह से ये काम करता है अगर ये सही डायरेक्शन में इंस्टॉलेशन होता है तो। बाकी यहाँ पर मॉडल वगैरह भी हमारे देखने को मिलता है, देख सकते हैं इजली तरीके से हमें मॉडल मिल रहा है यहाँ पर देखने के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं सीरियल नंबर वगैरह भी मेंशन किया हुआ है। तो काफ़ी बढ़िया चीज़ होती है जो कि नॉर्मली हमें स्टिकर के साथ हर चीज़ देखने को मिल जाता है। बाकी इसमें कुछ प्रॉब्लम भी है, छोटा सा प्रॉब्लम मैं आप लोगों को चलिए वो भी बता देता हूँ अभी तुरंत।
तो चलिए फ्रेंड्स, unboxing तो करके मैं आप लोगों को दिखा दिया। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कुछ माइनस पॉइंट जो कि आप लोगों को जानना ज़रूरी है। तो वीडियो में तो आप लोग देखे ही होंगे कि इसमें क्या होता है कि आपका जो वायर होता है वो आपको देखने को नहीं मिला होगा, जो कि इंडोर यूनिट का साथ में जो एक वायर निकलता है जिसे हम कहते हैं पावर सप्लाई जिसमें जाता है, ठीक है, इनपुट पावर सप्लाई, जो कि नॉर्मली आपको कोई भी एसी अगर परचेज करते हो मार्केट से, एलजी, सैमसंग, पैनासोनिक, वोल्टास, कोई भी कंपनी का, तो इंडोर यूनिट में एक वायर निकलता है जो कि मेन लाइन में हो जाता है, तो इसमें आपको देखने को वो नहीं मिलेगा। तो ये एक छोटा सा एक माइनस पॉइंट है। सेकेंड माइनस पॉइंट क्या है वहाँ मैं आप लोगों को बताता हूँ। ऐसा नहीं कि इससे एसी में वायर नहीं निकलता है, वायर निकलता है जो कि 10 फीट का होता है, जो इंडोर टू आउटडोर यूनिट में कनेक्शन होता है। लेकिन इसमें इंडोर यूनिट से जो नॉर्मल सा एक वायर निकलता है जो मेन पावर में जाता है वो आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। तो एक छोटा सा माइनस पॉइंट था। अब दूसरा जो माइनस पॉइंट है वो ये है कि थोड़ा सा मेहनत वाला काम है, जैसे कि बहुत से एसी में अभी आप देख रहे होंगे एलजी में या फिर आपको वोल्टास में और भी कोई कंपनी जिसमें क्या होता है कि इंडोर टू आउटडोर यूनिट में जब हम लोग पाइप का कनेक्शन करते हैं तो उसमें फ्लेयर वगैरह बना हुआ आता है, लेकिन इस daikin ac में आपको फ्लेयर देखने को नहीं मिलेगा। तो, तो फ्रेंड्स ये एक छोटा सा माइनस पॉइंट था, मैं जानता हूँ ये बहुत बड़ा माइनस पॉइंट नहीं है। तो यही कुछ डिटेल के बारे में मुझे आप लोगों को बताना था daikin ac का unboxing करके कि क्या-क्या चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल जाती है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ से प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।